नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मैं बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ प्रिग्नेंसी के अभी दिश्यू में तो आज हम बात करने वाल हैं प्रिग्नेंसी में प्रिग्नेंसी में प्रिग्नेंसी में प्रिग्नेंसी में प्रिग्नेंसी में प्रिग्नेंसी में प्रिग्नें तक नॉर्मली लेनी होती है, पॉलिक ऐसे टैबलेट और इसकी जो मात्रा है वो 5MG होती है, नॉर्मली ये 45 टैबलेट का इस तरीकी का एक पत्ता आता है, बहुत ही मिनिमम इसकी कॉस्ट होती है, तो आप आसान इसे इसको अफॉर्ड कर सकते हैं, अगर आप ये टैबलेट अच्छे से लेते हैं, मतलब कि pre-plant pregnancy है, अगर आप पहले से ले रहे हैं, या आपकी pregnancy स्टार्ट होते ही, आप 3 months से continue लेते हैं, तो इसमें 70% तक की शिशु संबंदित विकारों में कमी आती है, तो अगर आप नहीं चाहते हैं, कि आपके बच्चे में किसी भी तरीके की बो नहीं मिलेगा, क्योंकि ये इस तरीके से बनाई हुई है, प्रेगनेंसी में किसी-किसी लेडी को प्रॉब्लम होती है टाबलेट लेने में, तो ये टाबलेट आपके लिए सबसे महत्वून टाबलेट मानी जाती है, इसी लिए इस टाबलेट को टेस्ट लेस्ट बनाया ग विए पिश्चिमि देशों में प्रण टाबलेट को अधर नहीं होती है बाट में लेनी प्रेगनेसी के स्टाफ होने से पहले से ही आप टूर थी मंद्स पहले सकते हो, अगर आप डाक्र से भी नहीं रहे होगो तो भी अगर आप प्रिग्नेंसी चाहते हैं तो आप 2-3 मंस पहले से स्टार्ट कर सकते हैं पर डे की 5 mg की आपकी मात्रा होनी चाहिए इस टैबलेट की इस टैबलेट से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो नीचे कॉमेंट सेक्स में ज़रू पूछेगा थैंक यू म करते हो नेक्स वीडियो में